सनातन धर्म में दीपों का त्योहार दीपावली बहुत ही विशेश महत्व रखता है। इस दिन भगवान राम 14 वर्ष के वनवास को पूर्ण कर अयोध्या नगरी वापिस लोटे थे। दीपावली के शुब अफसर पर लक्षमी नेश की पूजा प्रत्यक धर में जरूर की इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में सारी जानकारी दे रहे हैं। हर साल हम दिवाली पर अपने घर लक्षमी नेश जी की नई मूर्ती खरीद कर लाते हैं और उनकी पूजा करते हैं। लेकिन पूजा करने के बाद समझ नहीं आता कि इन मूर्तियों का क्या करना चाह पुरानी मूर्तियों को पूजा वाले स्थान पर ही रहने दे। भाई दूज के बाद नई मूर्तियों को चौकी पर से हटा दे। पुरानी मूर्तियों पर शद्धा पूर्वक रोली अक्षत, खील बताशे, फूल, मिठाई चढ़ा कर पूजा करें। आर्ति करें और उसके बाद नई मूर्ति को वहाँ पर रख दे और पुरानी मूर्ति को पूजा के स्थान से हटा दे। हटाने के बाद मूर्ति को नदी में विसर्जित करें। मूर्ति को हमेशा लाल कपड़े में बांध कर विसर्जित करें। अगर आप विसर्जन करने नहीं जा पा रहे हैं या आसपास कोई नदी नहीं है तो घर में ही किसी बर्तन में पानी लेकर इनका विसर्जन कर दें. यदि लक्ष्मिग्रेश की मूर्ती मित्ती की बनी हुई है, तो उसे लाल कपड़े में लपेट कर जल में विसरजित कर देना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा करना संभव नहीं हो, तो आप घर पर ही किसी शुद्ध पात्र में जल भर कर उसमें भी मूर्तियों को गला सकते फिर उस पानी को गमले में डाल दें। सोने या चांदी की मूर्ती हो तो क्या करें। वहीं अगर आपकी लक्ष्मिग्रेश जी की मूर्ती चांदी सोने या पीतल की बनी हुई हो, तो ऐसे में दिवाली पूजन के बाद आप इस मूर्ती को गंधाजल से स्नान कराएं। इ ऐसा करना शुब नहीं माना जाता है। मा लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती है। मा लक्ष्मी की पूजा करके ही उनका अच्छे से नदी में विसर्जन करें और मंदल कामना करें। कई लोग लक्ष्मी ग्रेश पूजन के बाद मूर्तियों को पेड के नीचे रख देते हैं, लेकिन ऐसा करना बिलकुल भी सही नहीं माना जाता है। ऐसे में लक्ष्मिंग्रेश जी की मूर्ती को पेड़ के नीचे रखने से बचना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से व्यक्ति को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अगर विडियो से कुछ सीखने को मिला है, तो भक्ती वेदा चैनल को सब्सक्राइब कर दे। जए मालक्षनी।